Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग इन्फेक्शियस डिजीज का, है ना, जो हमारा चैप्टर स्टार्ट हुआ था उसका लेक्चर नंबर टू, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं pneumonia को। ठीक है, तो pneumonia सबने सुन रखा होगा, pneumonia के बारे में, pneumonia क्या होता है काफी सारे लोग इसके बारे में डिटेल में जानते भी होंगे। ठीक है, तो हम लोग अपने कोर्स के हिसाब से फटाफट देख लेते हैं जो चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जाम में पूछी जाएंगी। तो सिंपल सी डेफिनेशन क्या है, pneumonia क्या होता है, अगेन हमको पता है लंग्स की प्रॉब्लम है। तो pneumonia is a inflammatory condition. Inflammation सबको पता है क्या होता है, रेडनेस, रैशेस, स्वेलिंग, फीवर, वो सब इन्फ्लामेटरी के अंदर आ जाता है। किसका है? लंग्स। लंग्स में भी स्पेशली अफेक्टिंग द एल्वियोलाई। अब उम्मीद करता हूं एल्वियोलाई पार्ट पता होगा, है ना, ये वाला पार्ट जो लास्ट में आके लंग्स में होता है, इस टाइप से, ध्यान है, ढेर सारे ये निकले रहते हैं गुब्बारे जैसे, इनको एल्वियोलाई कहते हैं। ठीक है, and the parenchyma of the lungs. अब लंग्स का पैरेन्काइमा से क्या मतलब है, लंग्स की पैरेन्काइमा से क्या मतलब है, तो लिखा हुआ है lungs parenchyma refer to alveolar tissue, यानी कि वो एल्वियोलाई वाले टिश्यू जो उसके आसपास है, with respiratory bronchioles, alveolar duct, blood vessels and terminal bronchioles, यानी कि ओवरऑल जो पूरा एल्वियोलाई वाला पार्ट है उसमें ब्रोंकियोल्स जो जिससे जुड़ा हुआ है ब्रोंकियोल से, ये एल्वियोलाई, उसके आसपास जो ब्लड वेसल्स लगी हुई हैं वो सब लंग्स पैरेन्काइमा के अंदर काउंट कर ली जाती है। तो ओवरऑल क्या है, ये लंग्स के एल्वियोलाई को अफेक्ट करता है। उसकी वजह से क्या होता है, देखा होगा pneumonia होता है, बच्चे की सांसें तेज तेज चलती हैं, तो यहाँ पर कई बार क्या होता है कफ वगैरह काफी जम जाता है, तो सांस लेने में भी कई बार दिक्कत आती है। खैर, एटियोलॉजी की बात करें किसकी वजह से होता है, ऑल्दो कह रहा है यद्यपि most cases of pneumonia are caused by micro organism, ज्यादातर तो क्या है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है, इन्फेक्शियस है। ठीक है, common cause of bacterial pneumonia are streptococcus pneumonia, याद करेंगे इसको, इसकी वजह से होता है, जिसे हम न्यूमोकोकस भी कहते हैं, स्पेशली इन किड्स, और माइकोप्लाज्मा pneumonia. ये दो इसके मेन कारण है, बैक्टीरिया है, ठीक है ना, जिनकी वजह से क्या है ये इन्फेक्शन होता है। नॉन इन्फेक्शन, अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं है, बैक्टीरिया या किसी और इन्फेक्शन की वजह से नहीं हो रहा है, फिर क्या वजह हो सकती है? तो एक है एस्पायरेशन ऑफ फूड और गैस्ट्रिक एसिड। कई बार क्या होता है लंग्स में खाना खा रहे हैं तो कुछ खाने के कण चले जाते हैं, बहुत ज्यादा नहीं, बहुत ज्यादा जाएगा डेथ हो सकती है, तो उसकी वजह से pneumonia हो जाता है। या गैस्ट्रिक एसिड, जो गैस्ट्रिक एसिड था ना, ऊपर आया, मुंह में आया था, कई बार वापस जाता है तो वो कई बार लंग्स में चला जाता है। फॉरेन बॉडी, कोई फॉरेन बॉडी हमारी लंग्स में चली गई है। हाइड्रोकार्बन एंड लिपिड सब्सटेंस, ये कोई पार्ट हाइड्रोकार्बन या कोई लिपिड वाला सब्सटेंस चला गया है। हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन हो गई है बॉडी में किसी वजह से, या ड्रग और रेडिएशन इंड्यूस्ड न्यूमोनाइटिस, यानी कि न्यूमोनाइटिस मतलब pneumonia, ड्रग की वजह से या रेडिएशन की वजह से भी हो सकता है। तो ये सारे वो हैं जिनमें कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो नहीं होता है, लेकिन हाँ pneumonia होता है। अब pneumonia का अगर हम बात करें पैथोजेनेसिस की, फैलता किस तरीके से है ये, पनपता किस तरीके से है, तो देखो क्या क्या हो सकता है। स्मोकिंग, ठीक है ना, या क्रोनिक लंग कंडीशन। स्मोकिंग क्या करेगा, सप्रेस करेगा न्यूट्रोफिल को फंक्शन को and damage the lung epithelium. तो सिंपल तुम क्या याद रखोगे, स्मोकिंग डैमेज लंग्स एपिथेलियम, इस तरह से याद रखोगे। क्रोनिक लंग कंडीशन जैसे कि सीओपीडी है या अस्थमा है, लंग्स है, कैंसर है, ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं लंग्स टिश्यू को and offer pathogen more niches for infection. यानी कि ये जो, जो क्रोनिक कंडीशन ऑफ लंग्स होती है, इसकी वजह से क्या होता है, लंग्स जो होती है हमारी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं उसके टिश्यू, जिसकी वजह से जो पैथोजन है उतना ही आसानी से वहां पे अटैक कर पाते हैं। या क्या है, इम्यून सप्रेशन, एग्जाम्पल एचआईवी है या सेप्सिस को इन्फेक्शन हो रखा है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स है, कीमोथेरेपी हो रखी है, तो सप्रेशन ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स। तो एक लाइन में लिख देंगे इम्यून सप्रेशन, बाकी लिखो चाहे ना लिखो। इन तीनों की वजह से क्या होता है, ससेप्टिबल होस्ट एंड और वायरुलेंट पैथोजन। होस्ट मेरा क्या हो जाता है, ससेप्टिबल, उसके ऊपर अटैक करना काफी ज्यादा आसान हो जाता है। एक तो यहां से आ गया, दूसरा क्या है, एक्सपोजर टू पैथोजन। ये तो हो गया नॉन पैथोजेनिक, यहां पर आ गया एक्सपोजर टू पैथोजन, है ना। पैथोजन मतलब बैक्टीरिया वगैरह को हम टकराए या किस वजह से हमारी बॉडी में अंदर आया। कैसे आएगा, इनहेलेशन, सूंघ लिया है, एस्पायरेशन, कॉन्टिजियस और हेमेटोलॉजिकल मैकेनिज्म, ब्लड वगैरह से टच करके हमारी बॉडी में आ गया। इससे क्या हो गया, होस्ट के ऊपर अब फाइनली क्या आ गया है, हमारा पैथोजन आ चुका है, ठीक है। अब वहां पर आने के बाद क्या करेगा, proliferation of microbe in lower airways and alveoli. जो सबसे नीचे के एल्वियोलाई वाले पार्ट होते हैं, जो हवा का रास्ता होता है, वहां पर ये क्या, क्या करेंगे, प्रो, प्रोलाइफरेशन मतलब बढ़वार, इनकी बढ़ोतरी शुरू हो जाएगी। अब इससे क्या हो जाएगा, जब इनकी बढ़ोतरी शुरू हो जाएगी, local response by alveolar epithelial cell release chemokines into surrounding tissue to recruit neutrophil to the site of inflammation. अब यहां पर सीधी सीधी हम बात कह सकते हैं, एक तरह से इम्यून सिस्टम हमारा वर्क करना स्टार्ट करेगा, है ना। इतनी बात अगर समझ में ना आए तो सीधी सी बात याद रखना, ठीक है, कि local response by alveolar epithelial cells release chemokines into surrounding tissue to recruit neutrophils to the site of inflammation. जहां पे इन्फ्लेमेशन हुआ है वहां पर न्यूट्रोफिल्स आना स्टार्ट होते हैं, या सीधे सीधे हम कह सकते हैं हमारा इम्यून, यहां पे सीधा से लिख सकते हो इम्यून रिस्पॉन्स स्टार्ट हो जाता है। क्या स्टार्ट हो गया, एक अगर ये पूरी बात, कीमोकाइंस हमारे केमिकल्स होते हैं, ठीक है ना। इम्यून रिस्पॉन्स स्टार्ट हुआ, इसकी वजह से inflammatory response varies depending on the type of invading pathogens. अब इम्यून रिस्पॉन्स इंफ्लेमेटरी, क्योंकि इम्यून जब आता है फिर वहां पर क्या होता है, टकरार होती है, जिसकी वजह से इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स और भी ज्यादा इंक्रीज करता है। अब डिपेंड करता है कि हमारा पैथोजन कौन सा है, उसके हिसाब से क्या होगा, हमारा इम्यून रिस्पॉन्स आता है, ओ सॉरी क्या कहते हैं, इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स आता है। अब यहां पर दो टाइप्स है, अगर स्ट्रेप्टोकोकस pneumonia है causes lobar pattern and influenza A and B cause interstitial pattern. दो तरीके से क्या कहते हैं रिस्पॉन्स आते हैं। लोबर का मतलब क्या है, accumulation of neutrophil and plasma exudate from capillaries into alveoli specific to lungs area lobe. यानी कि जो ब्लड की कैपिलरीज हैं वो क्या होगा, वहां से न्यूट्रोफिल, ठीक है ना, न्यूट्रोफिल को क्या किया जाएगा, बुलावा, बुलाया जाएगा कि भाई तुम आओ और यहां पर क्या करना है, हमें एक्युमुलेट होकर इकट्ठा होना है, एक्युमुलेशन ऑफ न्यूट्रोफिल, इतना याद रखेंगे। लोबर में क्या होता है, accumulation of neutrophil and plasma exudate from capillaries into alveoli, alveoli के अंदर वो आकर के इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। इंटरस्टिशियल में क्या रहेगा, एक्युमुलेशन ऑफ इनफिल्ट्रेट्स, इनफिल्ट्रेट्स क्या होंगे, that is inflamed cellular debris. Infiltrate जो सेलुलर डेब्रीज थी जो इन्फ्लेम्ड हो गई है, एक तरह से उनमें इन्फ्लेमेशन हो गया है, वो आकर इकट्ठे हो जाएंगी इन द एल्वियोलर वॉल। जो एल्वियोलर था हमारा, जो ये वाला पार्ट था, एल्वियोलाई था, यहां पर आकर के ये आके इकट्ठा हो जाएंगे, that is space between the alveolar space and blood, blood stream, यानी कि ये और इसके, ये क्या हमारा ब्लड वेसल है, इसको अभी सिंपल करके बताऊंगा मैं। यहां पर आकर के क्या होगा, ये इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। अब इन दोनों की वजह से, अच्छा ये दोनों अगर तुमको नहीं देने हैं, बताऊंगा मैं तरीका बताऊंगा, इसकी वजह से क्या हो गया, fluid buildup does not allow x-ray to pass through. जो फ्लूइड बिल्डअप हो जाएगा तो एक्सरे क्या होगा, उसको पूरा चेक नहीं कर पाता है। White opacity on plain film at a site of fluid buildup, तो एक व्हाइट फिल्म सी, व्हाइट ओपेसिटी, ओपेसिटी मतलब एकदम प्लेन जैसा दिखाई पड़ेगा ऑन प्लेन फिल्म, पूरा क्लियर कट एक्सरे नहीं आता है, अंदर का दिखाई नहीं पड़ता है, तो एक ये क्या हो जाता है, हमको इंडिकेशन मिल जाता है। Alveolar sac blocked by fluid accumulation, जो एल्वियोलर सैक्स हैं, ये कैविटीज हैं, ये ब्लॉक हो जाती है, इनके अंदर फ्लूइड भर चुका है। थिकनिंग ऑफ एल्वियोलर वॉल, है ना, ये वॉल के बीच में आ गया था तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये थोड़े से मोटे हो जाएंगे। इंक्रीज डिफ्यूजन डिस्टेंस, अब जो ऑक्सीजन है उसको पहले तो बड़े आराम से जा रही थी, लेकिन यहां पर क्या होगी, मोटाई बढ़ गई है, तो ऑक्सीजन को यहां से यहां जाने में क्या होगा, थोड़ा दिक्कत हो जाएगी, तो डिफ्यूजन डिस्टेंस इंक्रीज कर जाएगी। Decrease exchange of CO2 and O2 और हाइपोक्सिया, और सांस लेने में दिक्कत आती है और pneumonia के लक्षण स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहां पर तुम्हें करना क्या मैं तुम्हें बताऊं, अगर तुम्हें लगता है कि ये चीज नहीं देना है, inflammatory response varies depending on the type of invading pathogen, ठीक है ना, दो टाइप से होते हैं, लोबर और इंटरस्टिशियल। अब यहां पर इसको यहां से तुम लोग हटा सकते हो, ठीक है। यहां पर क्या करोगे, सीधा लिखोगे इंफ्लामेटरी रिस्पॉन्सेस, इंफ्लामेटरी रिस्पॉन्स होंगे। अब इसकी वजह से यहां से सीधा आ जाओगे, ये, ये, ठीक है ना, और ये, तो इंफ्लामेटरी रिस्पॉन्स आएंगे तो ये तीन चीजें होंगी और इन तीन चीजों की वजह से ये चीजें आ जाएंगी, तो ये वाली चीज को यहां से हटा सकते हो, ठीक है। इंफ्लामेटरी रिस्पॉन्स होगा तो ये तीन चीजें क्रिएट हो जाएंगी और इन तीनों चीजें क्रिएट होने की वजह से अल्टीमेटली क्या होगा, CO2 और O2 का एक्सचेंज दिक्कत आएगी और जिसकी वजह से सांस लेने में क्या आती है, दिक्कत आती है। क्लियर है बातें? तो किस तरीके से हुआ ये, किस तरीके से पैथोजेनेसिस आई, इसकी थोड़ी सी डिफिकल्ट लग सकती है, लेकिन ध्यान रखना, इसको आप सिंपल कर सकते हो, एक एक शब्द में कर सकते हो। Smoking, chronic lung condition, immune suppression, ठीक है ना, ससेप्टिबल होस्ट, यहां पर एक्सपोजर टू पैथोजन, बस इतना इतना लिखते चलेंगे, ठीक है। Exposure to host, pro proliferation of microbe, अच्छा ये पूरा लिख देंगे, कहां पर आप प्रोलाइफरेट कर रहा है, कहां बढ़ रहा है, लोअर एयरवेज में, ठीक है। प्रोलाइफरेट हो गया, उसके बाद यहां पर आ जाएंगे हम लोग सीधा, चाहें तो ओके, यहां से हम सीधा जंप कर सकते हैं। इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स क्या आ जाएगा, इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स आ जाएगा, उससे ये तीन कैटेगरी क्रिएट हो जाएंगी और खत्म, ठीक है। और बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है कि हमने बता दिया कि कहां से कहां क्या क्या हो रहा है। यहां से ऐसे भी जा सकते हैं, अगर जो, जो याद कर सकते हैं वो करें, जो नहीं कर सकते उनको शॉर्ट तरीका मैंने बताया। क्लियर है बातें, आगे आते हैं। नाउ क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, तो देखो यहां पर क्या है, एज is detriment, pneumonia किसी को भी हो सकता है। यहां पर जो एज होता है ना उसके हिसाब से क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आते हैं pneumonia के। जो नियोनेट्स है, नियोनेट्स मतलब जो बच्चे हैं, मे हैव फीवर ओनली, उनको सिर्फ बुखार हो सकता है, विद सबटल और no physical finding of pneumonia. Subtle मतलब सूक्ष्म, बहुत ही कम, या फिर कोई भी फिजिकल फाइंडिंग, pneumonia का कोई लक्षण दिखाई नहीं पड़ेगा। The typical clinical pattern of viral and bacterial pneumonia usually differ. Virus और बैक्टीरिया का जो pneumonia होता है उनमें डिफरेंस क्रिएट होता है, उनमें अलग अलग आता है between older infants and children, ठीक है ना। अगर वायरस और बैक्टीरिया उसके जो लक्षण है वो अलग अलग पाए जाते हैं बच-, ओल्डर इन्फेंट एंड चिल्ड्रन में, although the distinction is not always clear for a particular patient, है ना। कई बार क्या होता है डिस्टिंक्शन पूरी तरह क्लियर नहीं होता, लेकिन हमें ध्यान रखना है ओल्डर इन्फेंट्स एंड चिल्ड्रन के लिए अगर वायरल pneumonia है या बैक्टीरियल pneumonia है, उनकी कंडीशन अलग अलग होती है। जैसे कि हम बात करें यहाँ पर क्या दिखता है, बेसिकली बुखार दिखाई पड़ेगा, आ, सर्दी दिखाई पड़ेगी, टैकाइपनिया दिखाई पड़ेगा, सांस लेने में थोड़ी सी दिक्कत सी आएगी, कफ हो जाएगा, मलाइस बेचैनी रहेगी, ल्यूराइटिक चेस्ट पेन, ल्यूराइटिक मैंने बताया जो चेस्ट के आसपास लेयर होती है उसमें पेन होगा, ठीक है। फिर कह रहा है viral pneumonia are associated more often with cough, viral होगा तो कफ, वीजिंग, जो सीटी की आवाज सी आती है सांस लेते हैं, ठीक है, वीजिंग हो जाएगी, उसी को स्ट्राइडर बोल दिया। Fever is less prominent than with bacterial pneumonia, bacteria होगा तो फीवर ज्यादा पाया जाएगा, वायरल में फीवर कम पाया जाएगा। The chest radiograph in viral pneumonia shows diffuse streaky infiltrate, है ना, जो चेस्ट एक्सरे होगा उसमें डिफ्यूजन, हल्का सा डिफ्यूज दिखाई पड़ेगा वो, और स्ट्रीकी इन्फिल्ट्रेट्स ऑफ ब्रोंकोन्यूमोनिया, ठीक है। इन्फिल्ट्रेट्स मतलब क्या होता है, जो चीज उसके बीच में आके फंस जाती है, जो चीज निकल निकल के बाहर आ रही थी, तो वो कहीं ना कहीं वहां पर हमको शो होगा। The WBC count often is normal, mildly elevated with predominance of lymphocytes. Blood check करेंगे तो डब्ल्यूबीसी का काउंट नॉर्मल रहता है या हल्का सा बढ़ा हुआ रहता है with a predominance of lymphocyte, lymphocyte ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। बैक्टीरियल pneumonia की बात करें तो ये एसोसिएटेड विद हायर फीवर, इसमें फीवर ज्यादा होगी, सर्दी लगेगी और कफ होता है, ठीक है ना, तो मेन मेन याद रख लेंगे। The chest radiograph often shows lobar consolidation, गोल गोल है ना, क्योंकि ये बैक्टीरिया वाला है तो यहाँ पर गोल गोल गांठें दिखाई पड़ती हैं। एंड ल्यूरल इफ्यूजन, और क्या रहेगा, जो ल्यूरल जो मेम्ब्रेन थी वहां पर फ्लूइड दिखाई पड़ेगा। The WBC count is elevated, वो बढ़ा हुआ रहता है, उसकी वैल्यू दिए रखी है यहाँ पर। With the predominance of neutrophil, यहां पर सबसे ज्यादा मात्रा में डब्ल्यूबीसी वाले क्या पाए जाएंगे, न्यूट्रोफिल। उसके केस में क्या पाया जाएगा, लिम्फोसाइट्स पाए जाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर थोड़ा सा डिफरेंस क्रिएट कर लेंगे कि वायरल और बैक्टीरियल वाले में क्या रहता है, अदरवाइज क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन अपना क्या है, मैंने बताया ना, थोड़ा सा क्या है यहाँ पे अलग अलग पाए जाते हैं, वायरल का अलग रहेगा, बैक्टीरिया का अलग रहेगा clinical manifestation. Now non pharmacological, यहाँ सबको पता है हमको नॉन फार्माकोलॉजिकल में बहुत ज्यादा यहाँ समझने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्या रहेगा, सांस लेने में दिक्कत होती है तो supplemental oxygen via non invasive delivery techniques, हम किस तरीके से उसे ऑक्सीजन सप्लाई करेंगे जिससे कि उसको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। नेजल कैनुला नाक में डाल सकते हैं, फेस मास्क, मास्क लगा सकते हैं ऑक्सीजन के लिए। कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, या प्रेशर देते हैं जिससे कि एयरवे हमारे क्या रहे, खुले रहें और हवा जाती रहे। मैकेनिकल वेंटिलेशन, हम लोग कहते हैं वेंटिलेटर पर रखा हुआ है तो उसको रख करके वहां से प्रेशर देते रहते हैं तो हवा जाती रहती है। ह्यूमिडिएट ऑक्सीजन फॉर हाइपोक्सीमिया, बहुत ज्यादा ऑक्सीजन की कमी है, सांस ले ही नहीं पा रहा है तो ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन है ना, हल्का सा उसमें वाटर के कण रहते हैं। Bronchodilators when bronchospasm is present, bronchospasm है ना, अगर वो जो ब्रोंकाई है वो आपस में ऐसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होंगे तो ब्रोंकोडायलेटर का इस्तेमाल करेंगे। और पल्मोनरी टॉयलेट, पल्मोनरी टॉयलेट का मतलब हो गया, टॉयलेट का मतलब हो गया क्लीन, पर जो हमारा पल्मोनरी वाला पार्ट है उसको म्यूकस वगैरह निकालते रहेंगे जिससे कि वो क्लीन बना रहे। Adequate hydration and optimal nutritional, proper उसको हाइड्रेट रखेंगे लंग्स को और न्यूट्रिशन सपोर्ट चालू रखेंगे। एंटीपायरेटिक थेरेपी, बुखार वगैरह आ रहा है तो एंटीबायोटिक ड्रग्स वगैरह देते रहेंगे, ठीक है। फार्माकोलॉजिकल <coughs> ट्रीटमेंट की बात करें तो जनरली हम लोग पेनिसिलिन ड्रग्स, पेनिसिलिन ग्रुप के ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें अमोक्सिलिन, एम्पिसिलिन, बेंजाइल पेनिसिलिन और पिप्रासिलिन और टेजोबैक्टम का इस्तेमाल करते हैं। मैक्रोलाइड्स का इस्तेमाल कर लेंगे जिसमें एजिथ्रोमाइसिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन और एरिथ्रोमाइसिन है। देन सेफेलोस्पेरिन आ सकते हैं, सेफ्टारोलिन है और फ्लोरोक्विनोलोन्स है जिसके अंदर सिप्रोफ्लॉक्सासिन, लिवोफ्लॉक्सासिन और गैमीफ्लॉक्सासिन आ सकते हैं, ठीक है ना। ये सारे ड्रग्स कहीं ना कहीं तुम्हारे पुराने पड़े हुए हैं, तो केवल हमें याद रखना है यहाँ पर कि pneumonia रहेगा तो हमें कौन से ड्रग्स का इस्तेमाल करना है। क्लियर है? थोड़ा सा यहाँ पर जो हमारा पैथोजेनेसिस वाला पार्ट था वहां थोड़ा सा क्या था, चीज समझने वाली थी, और ये भी हमारा लेक्चर क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है, ठीक है ना। तो ये लेक्चर्स में कुछ नहीं है, पैथोजेनेसिस पे थोड़ा फोकस करेंगे, बाद बाकी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन और ड्रग्स वगैरह नॉन फार्माकोलॉजिकल तो ये मन से ही बना करके एक बार ही लिख सकते हो अगर तुम्हें बीमारी का थोड़ा सा आइडिया है तो। बात समझ में आ रही है? क्लियर है बातें? तो करना क्या है, पढ़ना है, रिवाइज करना है। ये अपना ऐप है, इसकी हेल्प लेना चाहते हो तो हेल्प ले सकते हो, ये मेरा नंबर है, कुछ डाउट्स है तो पूछ सकते हो। बात क्लियर हो गई तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.